नमस्कार, पोल पंच में आपका स्वागत है। मैं आपके साथ हूं नरेश कोश्यारी। इस बार लोकसभा चुनाव के दो चरणों के लिए मतदान हो चुका है, लेकिन चिंता वाली बात यह है कि मतदान प्रतिशत जो है वो 2019 के मुकाबले बेहद कम है और यह चिंता भी बढ़ा रही है और सस्पेंस भी पैदा कर रहा है कि आखिर इस बार होने वाला क्या है। क्या इस बार सत्ता पलट होने वाला है या सत्ता को फायदा होने वाला है, क्योंकि 400 प्लस का नारा दिया है भारतीय जनता पार्टी ने। नरेंद्र मोदी, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी लगातार उसके लिए प्रयास कर रहे हैं और कितना कारगर साबित होगा उनका यह प्रयास, ये भी हम देखेंगे, इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन जो फिलहाल जो कम Voting हो रही है उस पर हम बात करेंगे, उसके क्या परिणाम हो सकते हैं। इन तमाम चर्चा के लिए मेरे साथ मौजूद हैं रोज की तरह अरुण चौबे सर, संपादक हैं India.com के। तो सर, चिंता वाली बात है या क्या कहेंगे कि कम Voting होना क्या संकेत देता है?
हाँ नरेश, देखिए कि दो फेज की Voting हो चुकी है।
जी।
लोकसभा की तकरीबन 189 सीट्स पे हो गया है और 35% वोट बैंक, 35% एक तरह से कहिए सीट्स पे चुनाव हो चुका है।
जी। जी।
और चिंता की बात थोड़ी सी ये है कि जिस तरह से जो पार्टीज़ ने कैंपेन शुरू किया था, खासकर जो जो सत्ता में पार्टी है बीजेपी लेड अलायंस एनडीए ने शुरू किया था, जिस जोर शोर से, जिस जोश के साथ शुरू किया था, इलेक्शन कमीशन ने जिस तरह की इस बार मैक्सिमम सुविधाएं जनता के लिए जुटाई कि ताकि लोगों को फैसिलिटेट किया जाए, ताकि लोग ज़्यादा से ज़्यादा वोट डालने आएँ।
जी। जी।
उन सब तैयारियों के बीच में जो पहले फेज में कम चुनाव, कम Voting हुआ, दूसरे में भी कम Voting, दूसरे में भी तकरीबन चार परसेंट Voting कम हुई है, जिसमें कहने को नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स में त्रिपुरा में हाईएस्ट हुई है, लोग कह रहे हैं, रिपोर्ट्स आ रही हैं।
जी। हम्म, बिल्कुल।
लेकिन वहाँ भी आप देखेंगे कि पिछले साल अगर तिरासी परसेंट के करीब, एटी थ्री परसेंट के करीब वोट Voting हुई थी, तो इस बार जो है सेवेंटी नाइन, एटी, एट्टी परसेंट के, तो वो भी कम है।
जी। बिल्कुल। हम्म, हम्म।
हाईएस्ट वो ज़रूर है वहाँ पर दिख रहा है, लेकिन फिर भी फिर भी कम है।
जी।
इसके बीच में दो तीन बातें आती हैं। एक तो हम लोग कह सकते हैं, अगर नेचुरल रीजन कहें तो जहाँ जहाँ जिस तरह से गर्मी इस बार बहुत तेज़ी से बढ़ी है, कुछ जगहों पे जो है 44 डिग्री के तकरीबन टेम्परेचर बढ़ गया।
जी। जी। जी।
तो ऐसी स्थिति में जो है जो लोग वोट देने वाले हैं वो सुबह सुबह या तो सात बजे तो आ नहीं सकते हैं, तो जो जो ज़्यादातर लोग वोट देने वाले हैं वो दस बजे के बाद जो ग्यारह बजे के बीच बारह बजे तक Voting होती है, तो बारह बजे तक तब तक तापमान जो है पूरी तरह से ऊपर जा चुका होता है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म, हम्म। बिल्कुल।
40 प्लस टेम्परेचर या 40 के करीब का टेम्परेचर सबसे ज़्यादा उत्साहित उत्साह को मारने वाला होता है। दूसरी बात यह है कि दो बार से जो है 2014 और 2019 के चुनाव में जिस तरह की जो जो बीजेपी के साथ में जोश हुआ करता था, 2000 और तीसरी बार चुनाव लड़ने के समय जो है थोड़ा सा एंटी इनकम्बेंसी वाला फैक्टर आ जाता है, वो थोड़ा थोड़ा सा दिख रहा है।
जी। वही दिख रहा है, थोड़ा-थोड़ा तो दिख रहा है सर। हम्म।
और दूसरी बात यह है कि जिस तरह से प्रधानमंत्री मोदी ने 400 पार का नारा दिया है, उस उत्साह के साथ जो है पार्टी का काडर या यूँ कहें कि जनता जो उस, उस उत्साह में शामिल होती हुई नहीं दिख रही।
जी।
हो सकता है उसके सारे, उसके लिए बहुत सारे कारण हैं। एक कारण की मैं बात करूंगा कि अनएम्प्लॉयमेंट, महंगाई, दो बड़े मुद्दे हैं जिसको कि जो अपोजिशन जो है ठीक से चुनावी मुद्दा नहीं बना पाई है, नहीं बना पाई है।
जी। नहीं बना पा रहा है, बिल्कुल।
वो लगातार जो है दूसरे ढंग की चीज़ों में वो लोग लगे रहे।
उन्होंने न्याय की बात कर रहे हैं, लेकिन बेरोजगार और महँगाई का मुद्दा वो लोग नहीं उठा पा
वो हाँ, बेरोज़गारी की बात करें तो इस समय बेरोज़गारी और महँगाई सबसे बड़ा हमारे देश में मुद्दा है, क्योंकि हमारे यहाँ जो सबसे ज़्यादा यूथ पॉपुलेशन जो है, तकरीबन यूथ पॉपुलेशन जो है 18 से लेके जो 35 के बीच की जो जो कामकाजी वर्ग है, जो सबसे ज़्यादा उसी को एम्प्लॉयमेंट की ज़रूरत है, वो वो वर्ग जो है पूरी तरह से जो है सेटिस्फाइड नहीं दिख रहा है।
जी, जी। जी। जी।
वो बहुत सारी चीज़ों में लोगों को उम्मीद है, उम्मीद थी कि 10 साल के दरमियान जो है बहुत सारा परिवर्तन होगा, उतना तो नहीं हो पाया है, जिसकी वजह से भी थोड़ा सा निराशा का भाव भी कहीं ना कहीं जो है लोगों के बीच में ये दिख रहा है।
बिल्कुल सर, ये ये तमाम बिल्कुल, ये तमाम चीज़ें हैं, लेकिन जो सबसे बड़ा सवाल लोगों के मन में है कि कम Voting से किसे नुकसान होगा?
जी।
क्या भारतीय जनता पार्टी को कम Voting से नुकसान होगा सीटों पर? क्या लगता
देखिए, कम Voting से जो है कहते तो हैं कि जब ज़्यादा Voting, बहुत ज़्यादा Voting, रिजाउंडिंग Voting होती है तो वो परिवर्तन के लिए होती है कहा जाता है, और कम Voting होती है, ट्रेडिशनली मैं बात कर रहा हूँ, कम Voting होती है तो लोग जो है जो ये मान के चलते हैं कि जिसको जो जीत रहा है वो जीत ही रहा है, तो हम दें या ना दें इससे कोई बहुत फ़र्क पड़ता नहीं है।
जी, जी। जी।
ऐसे ऐसे तरह के भी एक एक जनता के दिमाग में ये बात आती है, तो लोग कैजुअल हो जाते हैं कि यार ये तो साहब जीत ही रहे हैं, ठीक है हम नहीं जाएंगे तो, लेकिन इसी तरह की जो भावना होती है कि हम नहीं जाएंगे, इसी बीच में जो है काफ़ी जनसंख्या कम हो जाती है, तो शायद वो भी एक कारण हो।
बिल्कुल।
क्योंकि
सर, दूसरा पहलू ये भी तो सोच सकते हैं कि कांग्रेस के जो वोटर हैं या दूसरी पार्टियों के वोटर हैं, वो भी सोच सकते हैं कि चुनाव तो मैं तो कांग्रेस टक्कर दे नहीं पा रही है, तो हम क्या निकले हैं वोट देने, हमारे एक वोट से कौन सा कांग्रेस जीत।
नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है।
जी।
इतनी अवेयरनेस हमारे यहाँ देश में जो है इस डेमोक्रेसी के उत्सव में जो है सब में है कि लोग अपनी जिम्मेवारी समझते हैं।
जी। जी।
मैं कुछ कुछ जो परसेंटेज ऑफ वोटर्स की बात कर रहा हूँ, जो कि 3-4% जो वोटर्स कम हुए हैं, जबकि मानना ये था कि वोटर्स जो यूथ वोटर्स और जो फर्स्ट टाइम वोटर्स की भी जनसंख्या इस बार की संख्या जो है ज़्यादा बढ़ी है, तो वो लोग पूरे जिस तरह से जोश के साथ वोट देंगे, वो जोश दिख नहीं रहा है।
जी। जी।
उसका कारण यही है कि या तो अपोजिशन में जो लीडरशिप है वो उन लोगों को अपने साथ नहीं ला पा रही। जब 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 बराबर की टक्कर होती है, आप देखें किसी भी चुनाव में, तब दोनों तरफ का जो अपोजिशन और रूलिंग में दोनों में जोश होता है, क्योंकि आपस में कांटे की टक्कर होती है, सभी कोई भी एक भी कदम जो है पीछे नहीं रहना चाहता है, तो उसमें अपने कार्डर को मोबिलाइज करके।
जी। हम्म। जी। जी।
दूसरी बात मैं कहूँ कि जो अपोजिशन में है, जैसा कि आप देखेंगे कि जो India ब्लॉक बना, India ब्लॉक बना कि हम पूरी तरह से जो है हर स्टेट में कुछ कुछ सीटें कम करेंगे।
जी। जी।
शुरुआत बिहार से हुई, वहाँ तक कि 40 में से हम लोग 10 सीट कम कर देंगे, तो ये जो है 10 सीट यहाँ की कम करेंगे, हम लोग वेस्ट बंगाल में 20 सीट कम कर, 18 उनको BJP को मिला है तो हम उनको 8 पे समेट देंगे, 10 सीट और कम करेंगे।
जी। जी।
उसी तरह से जो है हम हम राजस्थान में, मध्य प्रदेश में, गुजरात में, इस तरह के जो स्टेट थे, छत्तीसगढ़ में,
जी। जहाँ जहाँ से BJP मजबूत है वहाँ से अगर थोड़ी थोड़ी सीटें कम हो जाए और साउथ से अगर सीट आ जाए,
साउथ से सीटें लोग जो India ब्लॉक कॉन्फिडेंट था कि वो लोग कर्नाटक में अपनी विक्ट्री को दोहराएंगे, केरला में दोहराएंगे, कर्नाटक हाँ, उसमें कर्नाटक में उन्होंने सोचा था कि जो जिस तरह से बाईस के चुनाव में असेंबली इलेक्शन में कांग्रेस की वापसी हुई, उसके बाद में तेईस में तेलंगाना में वापसी हुई, तो ये बड़ा इनकरेजिंग था अपोजिशन के लिए, बहुत इनकरेजिंग था, क्योंकि उनको लग रहा था कि अब वो इसी इसी तरह की जो है रणनीति के साथ में केंद्र तक की लड़ाई अपनी जारी रखेंगे।
तमिलनाडु में दोहराएंगे। जी। जी, जी। बिल्कुल।
लेकिन उसमें थोड़ा सा पॉजिटिव हुआ नहीं, क्योंकि वहाँ की कर्नाटक और तेलंगाना की राजनीति में कुछ फैक्टर थे जो कि काम कर गया। उनकी लीडरशिप वहाँ पर भी सिद्धारमैया बहुत बहुत मजबूत नेता हैं वहाँ पर, डी के शिव कुमार बहुत बड़े नेता हैं वहाँ पर कांग्रेस में, और बीजेपी की कुछ पॉलिसी जो है असेंबली इलेक्शन में जो है असेंबली के वहाँ की जो इलेक्शन के जस्ट पहले जो लीडरशिप और करप्शन का जो मामला था, उन लोगों के चीफ मिनिस्टर चेंज करना पड़ा।
जी। जी।
ये सब जो कारण थे जिनकी वजह से जो है बीजेपी वहाँ बैकफुट पे चली गई, वो कारण उनको अपोजिशन को जो है इंडिया ब्लॉक को फ़ायदा पहुँचाया।
जी।
लेकिन जो जो वो कॉन्फिडेंस था अपोजिशन ब्लॉक में, इंडिया ब्लॉक में, वो दिसंबर तक आते आते चला गया, क्योंकि उन लोगों ने सोचा था कि हम लोग छत्तीसगढ़ जीतेंगे, धर मध्य प्रदेश जीतेंगे, राजस्थान में वापस आएंगे।
तीन राज्यों में जब हार हुई तो उनका कॉन्फिडेंस कम हो गया और उनके जो सहयोगी थे वो हावी हो गए।
हाँ। हाँ, उनके सहयोगी जो है वो लोग जो है कांग्रेस इसीलिए थोड़ा डिले कर रही थी कि शायद कि नेगोशिएटिंग पार में जो है नेगोशिएंग नेगोशिएशन का अपना एज बनाए रखेगी और अपनी लीडरशिप में सबको अपने साथ में रखेगी।
जी। जी।
लेकिन लेकिन उसका उल्टा हो गया।
जी।
उस समय अपोजिशन कह रही थी, अपोजिशन के जो बड़े नेता हैं जैसे कि नीतीश कुमार जी हैं या फिर आपको कहा जाए कि ममता बनर्जी वेस्ट बंगाल में, वो लोग चाह रहे थे कि अभी से दिसंबर के पहले ही इस पार्टी का सभी पार्टी बैठ के सीट पे बंटवारा कर लें और जो है एक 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 कॉमन मिनिमम प्रोग्राम बना ले।
जी। जी।
लेकिन उसका अगुवाई कौन करेगा, इस पे झगड़ा हुआ, झगड़ा तो नहीं कह सकता हूँ, लेकिन मनमुटाव होने शुरू हुए, जिसमें कि नीतीश कुमार जी ने जो है ये सबसे पहले पाला बदला और उसके बाद रेस्ट ऑफ द हिस्ट्री सबको पता है।
इसको लेकर झगड़ा हुआ। सबसे पहले पाला बदल लिया। जी।
तो जो काडर में मोबिलाइजेशन होना चाहिए था, जैसे कांग्रेस पार्टी को उत्तर प्रदेश में, बिहार में जो है, बिहार में तो वो अब वो आरजेडी के पीछे सहयोगी हो गई है, फोर फ्रंट पे नहीं है।
वह वैसे उत्तर प्रदेश में समाजवादी की सहयोगी हो गई है।
हाँ, तो उत्तर प्रदेश में जो है, उत्तर प्रदेश में बहुत ज़रूरत है। उत्तर प्रदेश में कांग्रेस को जो है दो बार, पिछली बार आपने देखा होगा कि 2022 के जो है, 2000 जब पिछला असेंबली इलेक्शन हुआ है उसमें तो जिस तरह से प्रियंका गांधी लड़ी, उसके बाद वो शांत हो गई।
जी। जी।
अगर वो ये लोग लड़ाई जारी रखते लगातार ज़मीनी जमीन, हाँ, तो वो लोग लड़ाई अच्छी लड़ते, उनका काडर मोबिलाइज होता।
हो सकता था कि पाँच, चार या पाँच सीटें आ जाएं।
सबसे बड़ी बात यही है कि कांग्रेस सबसे बड़ी, सबसे पुरानी पार्टी है और उन्होंने लगातार राज्यों में शासन किया, केंद्र में शासन किया, तो उन
बिल्कुल सर, वो ये है कि चुनाव के बाद अपनी जो ज़मीनी स्तर की जो उनकी पकड़ है वो छोड़ देती है। बिल्कुल सर।
हाँ, आप देखिए ना, इसी इसी चुनाव में जिस तरह से चल रहा है कंपेन, मीडिया में चल रहा है, सोशल मीडिया पे चल रहा है, और आप देखेंगे कि और मानसिक स्तर पे भी कोशिश की जा रही कि लोगों के बीच में पहुंचाई जाए, लेकिन उसमें लग रहा है कि जैसे अपोजिशन मान के बैठा, एक एक भावना की मैं बात कर रहा हूँ, अपोजिशन मान के बैठा है कि ये सत्ता जो है लोग जो है आक्रोशित होंगे और सत्ता ऑटोमेटिकली ट्रांसफ़र हो जाएगी अपोजिशन के हाथ में, जबकि डेमोक्रेसी के एक्सपेरिमेंट में मुझे नहीं लगता ऐसे सत्ता ट्रांसफ़र होती है, क्योंकि आपको जो है 303 सीट पे जो जीती हुई पार्टी है, आपको 50 के करीब आपके पास में सीट है, तो 50 से 330 पहुंचने के लिए लंबी लड़ाई लड़नी पड़ेगी।
जी। ट्रांसफ़र हो जाए। बिल्कुल। जी। जी।
प्रोग्राम होंगे उसके लिए, आपकी स्ट्रेटजी होगी स्टेप बाय स्टेप, और डिफरेंट स्टेट्स की डिफरेंट स्ट्रेटजी होगी।
बिल्कुल।
इस तरह से स्टेप बाय स्टेप आप उस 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 बड़ी सी पार्टी को जो हरा सकते हैं। ऑटोमेटिक ट्रांसफ़र होना मुझे नहीं लगता, ये तो फिर डे ड्रीमिंग टाइप की लग रही बात।
ऐसा तो बहुत मुश्किल है सर। बिल्कुल सर, एक इस बीच एक बड़ा सवाल है, ये कॉमन सवाल सबके लिए है कि अगर उत्तर जो हिंदी बेल्ट है, हिंदी राज्य है, अगर यहाँ से भारतीय जनता पार्टी की सीटें घटती है तो भरपाई कहाँ से होगी? साउथ से तो मुमकिन लग नहीं रहा।
साउथ India में देखिए, इन्होंने केरला में उम्मीद तो लगा रखी है कि 20 में से जो है तकरीबन जो है 4-5 सीट पे ये लोग अच्छी लड़ाई लड़ रहे हैं।
जी। जी।
तिरुवनंतपुरम है, उसके अलावा जो है दो चार और सीट पे है, इन लोगों ने उम्मीद बना रखी है। इन लोगों ने दो महिला कैंडिडेट भी खड़े किए हैं वहाँ पर। तो ऐसा नहीं, इन लोगों ने जो है कोशिश की है कि जो वहाँ का हिंदू जनमानस है, वहाँ का हिंदू जनमानस है।
जी।
अभी आपको इंटरेस्टिंग बता दूं कि कल जो है जो केरला के जो इंचार्ज हैं, वहाँ के स्टेट इंचार्ज बनाए गए हैं BJP के नेता, मैं उनका नाम नहीं रिकलेक्ट कर पा रहा हूँ, लेकिन उनकी एक एक शीर्ष कम्युनिस्ट नेता से मुलाकात हुई और वहाँ पर वहाँ पर एक अफवाह फैल गई कि अफवाह क्या ये फैलाई गई डेलिबरेट तरीके से कि वो जो है BJP के नेता उनसे मिले हैं तो वो वो शीर्ष जो कम्युनिस्ट नेता हैं वो BJP की तरफ आना चाह रहे हैं।
जी। जी।
तो इस तरह से कंफ्यूजन जो राजनीति में चलता है फैलाने की कोशिश, उसके ऊपर वहाँ के चीफ मिनिस्टर ने अपने पार्टी के नेता को वार्निंग भी दे दी कि इस तरह से अपना एसोसिएशन दूर रखिए।
जी। जी।
तो जो पॉलिटिकल कंफ्यूजन चुनाव के दरमियान इस तरह का फैलाया जाता है, उसकी भी उसकी भी एक भूमिका होती, लेकिन ये कितनी कारगर साबित होगी ये तो मैं नहीं जानता। लेकिन मैं ये ज़रूर कह सकता हूँ कि India ब्लॉक में जो है कम्युनिस्ट पार्टी की भूमिका दूसरे ढंग से हो सकती थी अगर इन लोगों ने थोड़ा सा उनको स्पेस दिया होता।
हम्म।
केरला में 20 की 20 सीट पे कांग्रेस अपने कैंडिडेट नहीं खड़ा करती और उनको स्पेस देती तो शायद वो लोग ये ये ब्लॉक और मजबूत दिखता जनता के सामने।
बिल्कुल। हम्म।
यहाँ तो दिख रहा है कि अलायंस में ही जो है आपस में एकता नहीं है और वो कह रहे हैं कि दिल्ली में हम सब मिल के जो है BJP को उखाड़ फेंकेंगे, तो थोड़ा सा कंट्राडिक्शन दिखता है।
बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल।
जी।
तो देखिए, पहले और दूसरे चरण के चुनाव में सबसे जो हैरान करने वाली बात ये थी कि मत प्रतिशत जो था, वोटिंग, वोट जो पड़े हैं वो कम पड़े हैं, जिसके बाद ये तमाम प्रकार के कयास लगाए जा रहे हैं कि हो सकता है ये BJP को भी नुकसान पहुंचा सकता है और हो सकता है कांग्रेस को भी नुकसान पहुंचा सकता है सर, क्यों अभी कुछ कहा नहीं जा सकता।
हम्म हम्म।
जब नतीजे सामने आएंगे उसके बाद आपको पता चलेगा कि वाकई में जो कम वोटिंग हुआ है इसका असर किस पर पड़ा है।
लेकिन ये ये सिनारियो इंटरेस्टिंग हो गया है, सबके लिए इंटरेस्टिंग हो गया है।
जी।
एक तरह से देखा जाए तो ये इनेग्मेटिक सिनेरियो, मतलब मतलब थोड़ा सा रहस्य हो गया। उसमें सत्ता पक्ष भी पूरी तरह से कॉन्फिडेंट होकर नहीं कह सकती कि हम जीतेंगे ही, हमारा जो नारा है 400 पार वो जो है पूरी तरह से जिस तरह की हमने स्ट्रेटजी की थी उसी तरफ बढ़ रहा है।
जी।
और अपोजिशन के दिमाग में भी कन्फ्यूजन एक तरह से हो गया है कि जो जनता किस तरह से सोच रही है, ये ये कन्फ्यूजन फिलहाल दिख रहा है।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो देखिए ये समीकरण अब क्या बनेंगे ये हम आपको बताएंगे। लगातार लोकसभा चुनाव की बात हम आपके साथ साझा कर रहे हैं, जो समीकरण बन रहे हैं वो हम आपको बता रहे हैं। इसके बाद हम आपको बताएंगे कि तीसरे फेज़ के लिए क्या-क्या तैयारियां और कहां-कहां क्या चल रहा है, ये तमाम चीज़ें हम सोमवार से आप तक पहुंचाएंगे। रोज़ाना हमारे साथ जुड़े रहेगा पोल पंच में हम, हम आपको पॉलिटिकल अपडेट देते हैं, समीकरण बताते हैं और किसकी ओर चुनावी हवा है वो बताते हैं। देखने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।